नमामि शमीशान निर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेहम्। नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग भारत। आप समझ ही गए होंगे कि आज के सोमवार के DD Morning Show के संस्करण की शुरुआत शिव स्तुति के साथ क्यों हुई है।
जी हाँ, कल आषाढ़ शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा थी, जिसे हम सभी ने गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया। हमने अपने गुरुजनों को, जिन्होंने हमें मार्गदर्शन दिया जीवन में, उन सभी को मनाए, उन सभी को नमन किया और साथ ही आज सावन का महीना शुरू हो गया है।
जी हाँ, और जब सावन की बात करते हैं तो शिव का, महादेव का प्रिय महीना है सावन। प्रकृति के अनुपम स्वरूप को देखने और दिखाने का महीना है सावन। साथ ही रिमझिम बरसात और हरियाली के बीच शिव के गुणगान और स्वयं नागराज की स्तुति, नागपंचमी का महीना भी है सावन।
जी हाँ, सावन का महीना और वो भी सावन का पहला सोमवार, जिसका एक विशेष महत्व भी है। सावन वो महीना है जब समुद्र मंथन हुआ था और भगवान शिव ने विष को ग्रहण किया था और उन्हें नीलकंठ कहा गया।
जी हाँ।
साथ ही माँ पार्वती ने उपासना कर शिव को मनाया और शक्ति का शिव से मेल हुआ।
जी हाँ।
तो आज मंडे मॉर्निंग शो के मंडे एडिशन में हम शिवमय तो रहेंगे ही, साथ ही बात होगी कि शिव जी आज के जीवन में हमें क्या-क्या सिखाते हैं। विशेष मेहमान भी हमारे साथ जुड़े होंगे। साथ ही क्योंकि अ, सावन का महीना है, अ, संगीत का महीना है, खुशहाली का महीना है, हरियाली का महीना है, आपको कजरी भी सुनाएंगे और वो भी पद्म विभूषण गिरिजा देवी की आवाज़ में। तो बहुत कुछ होने वाला है, तैयार रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए अपने चाय के कप और कॉफ़ी के मग के साथ। हर बार की तरह शुरुआत करते हैं एक सुविचार से।
सब धरती कागज करूं, लिखनी सब बनराय, सात समुद्र की मसी करूं, गुरु गुण लिखा न जाए।
तो कहते हैं ना, बिन गुरु ज्ञान कहाँ से पाऊं। हम तो उस संस्कृति के संवाहक हैं जहाँ कहा जाता है गुरु गोविंद दऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए।
गोविंद दियो बताए।
तो गुरु का स्थान, जब गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, एक तरफ तो हम महादेव, महेश, सांब, सदाशिव की आराधना की बात आज सावन के पहले सोमवार को कर रहे हैं और कल हम सभी ने मनाई आषाढ़ शुक्ल की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा यानी गुरु पूर्णिमा, गुरु की आराधना की। और इतिहास साक्षी है कि अगर गुरु का साथ मिल जाए, गुरु का सानिध्य मिल जाए, ऐसा कहते हैं ना, प्रकाश हर ओर से आता है, लेकिन जो गुरुजनों से आता है, जो उस्तादों से आता है, वो नस्लों तक जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जब इतिहास की बात निकली है तो समय हो गया है हमारे विशेष सेगमेंट, क्योंकि शायद ही कोई ऐसा शो होगा प्रियदर्शनी जिस शो में हिस्ट्री के इम्पोर्टेंस और हर दिन का इतिहास बताया जाता हो। हर बार की तरह समय हो गया है देखने का टुडे इन हिस्ट्री।
उन्नीस सौ सैंतालीस में 22 जुलाई को ही संविधान सभा ने तिरंगे को देश के राष्ट्रीय ध्वज के तौर पर अंगीकार किया था। 22 जुलाई 1981 को भारत के पहले भूस्थिर उपग्रह एप्पल ने कार्य करना शुरू किया। 22 जुलाई 2012 को प्रणब मुखर्जी भारत के तेरहवें राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। 1923 में आज ही के दिन प्रसिद्ध पार्श्व गायक मुकेश का जन्म हुआ था। 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान 2 ने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से उड़ान भरी। आज ही के दिन 2009 में दुनिया ने 21वीं सदी का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण देखा। धरती के अलग-अलग हिस्सों से ये सूर्य ग्रहण 6 मिनट 38 सेकंड तक देखा गया। विश्व मस्तिष्क दिवस हर साल 22 जुलाई को मनाया जाता है। ये दिन जागरूकता बढ़ाने और मस्तिष्क स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है।
सावन की विशेष तौर पर अगर बात करें तो कई स्थानों पर कांवड़ यात्रा निकाली जाती है, तो उज्जैन के महाकालेश्वर की सोमवार की सवारी निकाली जाती है, कई जगह मंदिरों में जल अभिषेक होता है और अनेकानेक तरीकों से लोग शिव को अपने ढंग से पूजते हैं और अपने अपने शिव की परिभाषा अलग-अलग ढंग से परिभाषित करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। और जैसे मयंक आपने कहा कि शिव का तो अर्थ ही कल्याण है, तो शिव जी को अगर हम मनाते हैं, विधि विधान से पूजा करते हैं, मंदिर जाते हैं, तो कहा जाता है कि आपके मन की जो इच्छा है वो ज़रूर भगवान सुनते हैं और अपनी जो कृपा है, अपना आशीर्वाद है, आप पर बरकरार रखते हैं।
जी जी।
तो इसी विषय में कि शिव की महिमा उपासना के बारे में हम आज बात करेंगे।
जी।
हमारे साथ विशेष गेस्ट्स मौजूद हैं स्टूडियो में और कुछ परोक्ष रूप से भी हमारे साथ जुड़ेंगे।
जी। जी। जी, और उनसे हमारे गेस्ट का परिचय करवाएं उससे पहले आइए नज़र डालते हैं, चूँकि बात सावन की चल रही है, सावन यानी शिव, सावन यानी प्रकृति, तो आइए बात करते हैं भक्ति उपासना। ये है सावन सुहावना।
उमंग, उत्साह, व्रत, उपासना और प्यार के साथ प्रकृति को समझने का नाम है सावन। ये महीना है समृद्धि का, संस्कार का और संकल्प का। बारह महीनों में सावन का महीना कुछ विशेष है। सावन की रिमझिम फुहारें प्रकृति और पर्यावरण को नई आभा प्रदान करती हैं। इस मौसम में घर, आंगन सभी कुछ सुहावना लगने लगता है। भारतीय संस्कृति में लोकगीतों और लोक नृत्यों का महीना भी है सावन।
सावन झरे लागेला धीरे धीरे सावन झरे लागे। मोरे श्याम हो कहवा से आइल बदरिया।
आयुर्वेद में सावन को योग ध्यान का महीना भी कहा गया है। इस महीने में जिस प्रकार प्रकृति बारिश से पृथ्वी का अभिषेक करती है, ठीक उसी तरह लोग श्रद्धा भाव से भगवान शंकर का जलाभिषेक करते हैं। ये भोलेनाथ शिवजी का भी महीना है। आज से पवित्र सावन महीने की शुरुआत हो गई है। इस बार का सावन विशेष है। इसकी शुरुआत सोमवार से हो रही है। इसके साथ ही प्रीति योग, आयुष्मान योग और सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। मान्यताओं के अनुसार इस शुभ योग में भोलेनाथ की पूजा करने से कई गुना अधिक फलों की प्राप्ति होती है। सावन में सोमवार का महत्व जग जाहिर है। आज पहले सोमवार को मंदिरों में भक्त आस्था, विश्वास और उत्साह से अपने आराध्य भोलेनाथ की पूजा कर रहे हैं। इस महीने में कांवड़ यात्रा का भी धार्मिक महत्व है। ऐसे में कहा जाए तो केवल महीना नहीं है सावन, ये जिंदगी और प्रकृति के बीच संतुलन लाने का शानदार माध्यम भी है।
तो शिव की आराधना, शिव की स्तुति, भक्ति, श्रद्धा के साथ करें, सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। और आज के मॉर्निंग शो में चूंकि बीड़ा उठाया है हमने शिव के विषय में बात करने का, शिव तत्व को जानने का, हमारे साथ स्टूडियो में विशेष मेहमान के तौर पर मौजूद हैं श्री Ashutosh Agnihotri ji. Civil servant हैं, आईएएस अफसर हैं, लेकिन इन सबसे परे और इन सबसे ऊपर लेखक भी हैं। आपका बहुत अभिनंदन है सर
सर, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद मयंक जी एंड प्रियदर्शनी जी, आपको श्रावण मास के प्रारंभ होने की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
DD morning show.
शिव की कृपा सब पे बनी रहे।
आपको भी सर। <laughs> साथ ही हमारे साथ परोक्ष रूप से मौजूद हैं प्रोफेसर Braj Bhushan Ojha जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है, who is Trustee of Kashi Vishwanath Trust also.
सर, आपका अभिनंदन है और आपको भी सावन मास की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी जी प्रणाम। प्रणाम, सभी को प्रणाम।
बातचीत की शुरुआत करते हैं आशुतोष सर आपसे। शिव क्या है, शिवत्व क्या है? क्या शिव का अर्थ जानना भी चाहिए या शिव का अर्थ जानना ही व्यर्थ है?
बड़ा ही कठिन प्रश्न पूछा है आपने और इस प्रश्न से जूझने का प्रयास मैंने कई बार किया है।
जी।
सबसे पहले जब मुझे अपने नाम का के अर्थ के विषय में पता चला था तो वहीं से जिज्ञासा का प्रारंभ हुआ था। आशुतोष का अर्थ होता है जो बहुत कम, बहुत शीघ्र और कम में प्रसन्न हो जाए और संतुष्ट हो जाए, तो ये भोलेनाथ का बड़ा गुण है।
हम्म। जी।
और उसके बाद जिन छवियों ने मैंने जिन छवियों को बचपन से देखा, जिस ध्यानस्थ मुद्रा में शिव को देखा और जग के कल्याण करने की बात करते हुए देखा, उससे शिव के विषय में जानने का कौतूहल पैदा हुआ
जी। हम्म। हम्म।
हम्म।
और कई जगह पढ़ा, जाना, समझा कि शिव हैं क्या।
हम्म।
आपने अभी बताया कि शिव का शाब्दिक अर्थ होता है कल्याण, लेकिन शिव का एक अर्थ ये भी है कि वो जो ये नहीं है,
जी। हम्म।
हम्म हम्म।
तो जो वो जो ये नहीं है तो क्या है?
हम्म।
हम्म।
वो ये भी हैं, वो ये भी हैं, वो ये भी नहीं है और ये नहीं है तो क्या है?
हम्म।
तो वहाँ से शिव के विषय में जानने की अभिलाषा भी उत्पन्न हुई और जिज्ञासा भी।
जी।
हम्म।
हम्म।
फिर कहीं पढ़ा कि शिव का ना आदि है ना अंत, और मैंने जो शिव की कल्पना की या शिव की जिन छवियों को देखा, उसमें देखा कि शिव परस्पर विरोधी जितने भी तत्व हैं उनको न केवल उनके बीच में सामंजस्य स्थापित कर लेते हैं, बल्कि उनके बीच में जिस तरह का सौहार्द होना चाहिए वो भी पैदा करने में समर्थ है।
हम्म। जी। जी।
हम्म।
और जो जैसा है उसको वैसा स्वीकार करने का गुण
जी।
हम्म हम्म।
शिव में है। अगर उन्होंने शिव अगर सर्प को धारण किया तो यह सोचते हुए धारण नहीं किया कि सर्प अपनी प्रकृति छोड़ देगा,
हम्म।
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 लेकिन उन्हें ये विश्वास है कि सर्प भी उनके सानिध्य में वही करेगा जो विश्व के कल्याण में होगा।
हम्म।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि Shiv is the meeting point of all extremities in the world.
जी।
इस संसार में, इस ब्रह्मांड में दो छोर हैं जिनका मुझे अता पता नहीं, जिनका किसी को अता पता नहीं, लेकिन उनके बीच में जहाँ कहीं जीवन मिलता हुआ होगा, जहाँ कहीं अर्थ मिलता हुआ होगा, वो शिव है।
Very true. वाह, बहुत सुंदर शब्दों में सर आपने हमें समझाया।
बहुत सुंदर।
आ, साथ ही अब BrajBhushanOjha जी से बात करना चाहेंगे। आप ऐसी नगरी में बैठे हैं, काशी विश्वनाथ का हर कोई दर्शन करना चाहता है और ख़ास तौर पर से सावन के महीने में तो श्रद्धालुओं की वहाँ पे कतार लग जाती होगी। ऐसे में सर हमें बताएं कि वहाँ पे क्या प्रबंध हैं श्रद्धालुओं के लिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये जो श्रावण मास है बहुत ही सुखद है, शुभ कल्याणकारी है।
जी,
और आप देखेंगे प्रायः श्रावण में ऐसा होता नहीं है। श्रावण मास का जो आरंभ हो रहा है सोमवार से हो रहा है और समापन भी सोमवार से हो रहा है। तो निश्चित रूप से आज श्रावण का पहला सोमवार है। ऐसे भी श्रावण मास भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। जैसा कि पौराणिक कथाओं में आप जानते हैं, माँ पार्वती ने शिव को पाने के लिए इसी श्रावण मास में घोर तप किया और भगवान शिव को पाया। और शिव और पार्वती, शिव और शक्ति का मिलन का ये मास है, इसलिए भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। और उसमें भी जो सोमवार दिन है ये बाबा विश्वनाथ को अत्यंत प्रिय है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि सोमवार का जो देवता है वो चंद्रमा है और चंद्रमा को धारण करते हैं शिव। तो इस बार का स्वामी चंद्रमा और चंद्रमा के स्वामी अनादि अनंत भगवान शंकर हैं, इसलिए सोमवार दिन भी उनको अत्यंत प्रिय है। तो एक तो अत्यंत प्रिय श्रावण मास और उससे भी प्रिय सोमवार, और सभी जितने भी पुण्य क्षेत्र हैं उनमें सबसे पवित्र जो पुण्य क्षेत्र है वो काशी है, क्योंकि काशी पृथ्वी पर नहीं मानी जाती है।
जी।
वाराणसी न निविशते वसुंधरायाम, ये भगवान के त्रिशूल पर बसी हुई नगरी है।
हम्म।
तो आज भक्तों की बहुत बड़ी भीड़ है।
जी।
जैसा आप जानते हैं, विगत वर्ष भी चूंकि दो महीने का श्रावण हुआ, आठ सोमवार पड़े, तो हमारे जो भक्त श्रद्धालु थे वो बटे हुए थे, फिर भी सात लाख छह लाख प्रत्येक सोमवार के श्रद्धालु रहे।
हम्म। जी।
और आज लगभग आशा है कि आठ दस लाख श्रद्धालु आएंगे।
जी।
इन श्रद्धालुओं को देखते हुए बड़े तौर पर व्यवस्था की गई है। और आप देखेंगे जो हमारे चार द्वार हैं, चार गेट हैं, जहां से दर्शनार्थी प्रविष्ट होते हैं, उसके अतिरिक्त भी काशी वासियों के लिए एक अतिरिक्त द्वार बनाया गया है जो सिल्को गेट नाम दिया गया है, वहां दर्शन हो रहा है। और विशेष करके दर्शनार्थियों को ध्यान में रखते हुए किसी भी तरह की उनकी असुविधा न हो, वो मंदिर प्रशासन, पुलिस प्रशासन, चाहे वो पानी की व्यवस्था हो, वहां रखरखाव की व्यवस्था हो, कतार में आप समझिए कि हर जगह अधिकारियों की ड्यूटी लगाई गई है।
जी।
साथ ही जो गोदवलिया चौराहा है, मैदागिन है, वहां से जो विकलांग जन है, हमारे वृद्ध जन है, कुछ बीमार लोग भी चाहते हैं, चूंकि रोग शामक देवता है, जो जैसा कि अभी मैं सुन रहा था आयुर्वेद में शिव का बहुत बड़ा वर्णन है, तो ऐसे तमाम श्रद्धालु आज श्रावण मास में पवित्र सोमवार के दिन बाबा का दर्शन चाहते हैं।
जी। हम्म।
इन सबको ध्यान में रखते हुए यहाँ मंदिर प्रशासन ने गोदौलिया मैदागिन, क्योंकि फोर व्हीलर बंद है, इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चलाया जा रहा है और हमारे मंदिर प्रशासन के कार्यकर्ता लगभग एक दो किलोमीटर के अंदर बैठे हुए हैं और वहां से उनको ला रहे हैं, दर्शन करा रहे हैं और किसी भी तरह की गड़बड़ी नहीं हो, इसलिए वीआईपी मूवमेंट बिल्कुल मंदिर प्रशासन ने मना किया है कि सोमवार के दिन बाबा के भक्त सभी समान हैं, समान रूप से दर्शन होगा।
जी। जी। जी।
पुलिस चारों तरफ लगी है, मंदिर के जो भी मुख्य कार्यपालक अधिकारी हैं, हमारे न्यासी हैं, हमारे पुजारी हैं, शास्त्री हैं, सभी अलर्ट हैं और चाहे उनको जल की व्यवस्था हो या उनको मेडिकल सुविधा, वहां पर डॉक्टरों की टीम लगी हुई है, हर पल निगरानी हो रही है।
जी। जी। जी।
इसलिए मेरी समझ से जो देश के, इस राज्य के जो हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी,
जी। आ, लेकिन ओझा सर, क्या जो हमारे दिव्यांग भक्तजन हैं उनके लिए कोई और व्यवस्था की गई है मंदिर प्रशासन के द्वारा?
हाँ बिल्कुल, उन, उनके लिए पहले तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बनाई दी गई है, साथ में जो वो अपना व्हील चेयर जो है वो लेकर के खड़े हैं हमारे मंदिर के कार्यकर्ता, उनको आराम से ले जाते हैं, मंदिर ले आके दर्शन कराते हैं, फिर छोड़ते हैं।
जी।
फिर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है गेट पर, वो ले जा करके गोदौलिया और मैदागिन छोड़ती है।
जी।
तो हर तरह की व्यवस्थाएं की गई हैं और मैं मानता हूं इस बार की जो व्यवस्था है वो बहुत ही अच्छी व्यवस्था है और इसके परिणाम आपको शाम तक सुनने के मिलेंगे।
जी। जी।
और मेरा मानना है कि किसी भी तरह से किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई भक्तों के सामने नहीं आएगी। मंदिर प्रशासन, पुलिस,
जी, यानी सर भक्तों को तो पुण्य लाभ मिलेगा ही और मंदिर प्रशासन और आप जो न्यास के न्यासी सदस्य हैं उन्हें भी पुण्य मिल रहा है, क्योंकि आप भक्त और भगवान के बीच की दूरी को <laughs> समाप्त कर रहे हैं और सुगम दर्शन करवा रहे हैं।
ये तो देखिए एक एक पद्य है,
आशुतोष आशुतोष सर, आपसे जानना चाहेंगे। जी, आ, शिव को ही हम आदि गुरु कहते।
एक चीज एक चीज मैं कहना चाहूंगा, एक पद्य है, एक पद्य सुन लीजिए।
जी।
अस्सी वरुणयोर मध्य पंचक्रोशात्मकम महत्तरम देवा मरणम इच्छन्ति का कथा इतरे जना।
जी।
तो ये काशी में देवता भी मरना चाहते हैं, मनुष्य की बात क्या है।
जी। आशुतोष सर, आपसे जानना चाहेंगे, जब हम शिव की बात कर रहे हैं, अभी आपने भी मेंशन किया आदि गुरु हैं, आदि योगी हैं। आज के परिप्रेक्ष्य में जब हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, भारत के विश्व गुरु होने की बात करते हैं, तो इस योगिक दर्शन में कितना शिव तत्व है?
देखिए, अभी आपने कहा कि शिव ध्यानस्थ मुद्रा में है
हम्म।
जी।
और वो ध्यान कर रहे हैं उन प्रश्नों को लेकर जिनके उत्तर शायद उन्हें भी नहीं मिले, या उन प्रश्नों की बात कर रहे हैं या उन विचारों पे ध्यान कर रहे हैं जिससे विश्व का ऐसा कल्याण हो जिसे कोई भी किसी भी तरह का व्यवधान उसको उसको सामना न करना पड़े।
जी।
तो शिव, मुझे लगता है कि शिव से बड़ा गुरु तो कोई है ही नहीं।
हम्म।
हम्म।
शिव आदि योगी भी हैं और आदि गुरु भी हैं।
हम्म।
और शिव हमें सबसे जो सरल संदेश वो देते हैं कि जो सहज है, सरस है, सरल है, वो शिव है।
वाह।
शिव को समझने की कोशिश बहुत माध्यमों से की जा सकती है।
जी।
हम्म।
कोई ध्यान में कर सकता है, कोई पूजा के माध्यम से कर सकता है, कोई अन्य विधानों के माध्यम से कर सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि शिव को अगर आप सहज सरल रूप में स्वीकार कर लें, वही बहुत है, उसमें शिवत्व की प्राप्ति हो जाती है।
हम्म। हम्म।
एक जगह मैंने लिखा कि अमृत के घट के लिए या मोहिनी के नृत्य के लिए तो सब रहते हैं लालायित, लेकिन हलाहल को पीने के लिए तो सत्य, त्याग और तपस्या का नीलकंठ ही चाहिए।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
हम्म।
शिव और क्या सिखाते हैं? बहुत कुछ सिखाते हैं कि संसार में रहकर भी आप संसार से जुड़े भी हुए हैं और संसार से अलग भी।
बिल्कुल।
हम्म।
संसार आप में चिपका नहीं है
जी।
हम्म।
और संसार में रहकर भी आप अपने परिवार और अपने अलावा दूसरों के कल्याण का ध्यान कर सकते हैं, वही शिव है।
हम्म।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि शिव ने सबको मिलाया है।
जी।
हम्म।
अपने आसपास जिन लोगों को आप देखें, जिन जीव जंतुओं को देखें, वो एक दूसरे के शत्रु हैं,
हम्म।
जी।
लेकिन शिव के सानिध्य में आकर
जी।
हम्म।
वो सब एक साथ रहना सीख जाते हैं
हम्म।
हम्म।
और सभी जग के कल्याण की बात करते हैं।
हम्म।
तो यही शिवत्व है।
जी।
दूसरी बात, मैंने एक अन्य कविता में जब मैंने बोला कि शिव को मैंने समझने के तमाम प्रयास कर लिए, फिर मैंने एक जगह पे आके कहा, मैं तुम्हें समझने की कोशिश करना भी व्यर्थ समझता हूँ, मैं अपनी सांसों के उठने गिरने का अर्थ समझता हूँ,
जी। जी। जी।
वाह।
इसलिए तुम्हें मैं यहीं कहीं बस आस पास ही पाता हूँ और तुम कहाँ नहीं, तुम सदा यहीं, यह कहकर ही समझाता हूँ।
हम्म।
जो सहज सरल वह शंकर है, जो अमीय गरल वह शंकर है, जो हर्ष तोष है शंकर है, जो
हम्म।
हम्म।
जगह होश वह शंकर है, जो बहता जाए शंकर है, जो सहता जाए शंकर है, जो हृदय करुण वह शंकर है, जो
हम्म।
हम्म।
किरण अरुण वह शंकर,
वाह।
वाह, बहुत सुंदर।
जो खुला गगन वह शंकर है, जो छुए पवन वह शंकर है, जो जले अगन वह शंकर है, जो अग्निशमन है शंकर है, जो जीवन गाए शंकर है, जो काल बुलाए शंकर है, जो मन अनंत वह शंकर है, जो तन वसंत वह शंकर।
वाह।
और इसके बाद जो गीत सुनाए शंकर है, जो नृत्य दिखाए शंकर है, जो छंद रचाए शंकर है, जो रंग सजाए शंकर है, जो मुझे हंसाए शंकर है, जो मुझे रुलाए शंकर है, जो उंगली थामे शंकर है, जो हाथ झटक दे शंकर है,
बहुत सुंदर।
क्या बात है।
मैं कैसे शब्दों में बांधूं, मैं कैसे शब्दों में बांधूं, जो बंधा नहीं वह शंकर है, जो बंधा नहीं वह शंकर।
वाह, बहुत खूबसूरत सर।
तो शंकर को बांधने का प्रयत्न शब्दों में, भावों में, विचारों में, कल्पना में करना ही व्यर्थ है, क्योंकि वो हर कल्पना से परे हैं। वो उनका सौंदर्य जो है वो इस कारण अधिक है कि वो जग के कल्याण की बात करते हैं।
सर, लेकिन हम अपने जीवन को एक आदर्श बनाने की कोशिश में निरंतर रहते हैं, ऐसे में आज के परिवेश में अगर बात की जाए तो हम शिव जी से क्या सीख सकते हैं जिससे हमारा जीवन और सरल रहे और खूबसूरत बने?
अब देखिए, आपने या पहले की चर्चा में भी हम लोगों ने कहा और आपने खुद कहा कि शिव कल्याण की बात करते हैं, और कल्याण किसका?
जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
कल्याण सबका।
हम्म।
जो सबके कल्याण की बात करे वो शिव।
हम्म।
और उन्होंने जो गरल पान भी किया वो किसके लिए किया?
हम्म।
और गरल पान भी ऐसा कि उन्हें पता है कि उनके अंदर ही संपूर्ण ब्रह्मांड है, सृ-, संपूर्ण सृष्टि है, संपूर्ण संसार है, इसलिए वो गरल भी उनके अंदर ना जा पाए, इसलिए उन्होंने इस तरह से पान किया और उनका कंठ नीला पड़ गया।
बिल्कुल। ना। हम्म।
तो शिव से तो हम बहुत सारी बातें सीख सकते हैं, लेकिन जिस बात की, अ, जिस बात को मैं बार-बार दोहराता हूँ कि हम अपना जीवन इतना जटिल क्यों बना देते हैं?
हम्म। हाँ।
हम ये क्यों समझते हैं कि जिसे जिस चीज़ को पाना है, हमारे सपने, हमारी आकांक्षाएं, हमारा जीवन जीने का तरीका, वो कठिन या दुरूह ही हो।
जी। हम्म।
वो सरल होना चाहिए, वो सहज होना चाहिए और वो ऐसा होना चाहिए जो संपूर्ण शिवत्व को हमारे अंदर समाहित कर दे।
बिल्कुल।
और इस बात को बार-बार दोहराने की आवश्यकता भी है। बहुत सारे लोग शिव को लेकर तमाम भ्रांतियां रखते हैं।
हम्म। हम्म।
उन्हें लगता है कि Shiv is a state of ecstasy.
या, या।
No, Shiv is bliss, Shiv is pure consciousness, चिदानंद, चित्त और आनंद की जो का, का जो समायोजन है वही शिव है।
हम्म। हम्म।
तो हम उनको गलत अर्थों में न लें, उनको सतह पे ना समझें, उन्हें गहराई में जाकर अगर समझने की कोशिश करेंगे तो शिव से सीखने के लिए इतनी चीज़ें हैं, इतनी बातें हैं कि उनको अगर हम जीवन में उतार देते हैं तो हमारा जीवन भी उतना ही आनंददायक होगा जितने शिव स्वयं है।
हम्म। हम्म। वाह। बिल्कुल।
जी जी। ओझा सर, आप पे आना चाहेंगे चूँकि आप काशी विश्वनाथ की नगरी में बैठे हैं और जब शिव की बात ही चल रही है और अभी जैसे आशुतोष जी ने कहा संतुलन, सामंजस्य यानी शिव। शिव क्रोधी भी हैं, कल्याण भी करते हैं, संहारक भी हैं, विनाश भी करते हैं। इसे कैसे देखते हैं आप? इस दर्शन को कैसे देखते हैं?
बिल्कुल, देखिए जो पूर्ण ब्रह्म है वो शिव है, और शिव शब्द की जो व्युत्पत्ति है संस्कृत में, सेते जगत अस्मिन इति शिव, अर्थात जो पूरा जो सृष्टि का लय प्रलय जिसमें होता है वो शिव है।
जी। हम्म।
लेकिन सामान्यतः जो शिव है, शिव ब्रह्म का पर्याय है और वह शिव हम सबके अंदर है। वो शिवत्व जो चेतना है वो पूरे सृष्टि में कणकण में विराजमान है। और शिव एक ऐसा देवता, बहुत अच्छी बात आशुतोष जी कह रहे थे, एक समन्वय के देवता हैं, प्रकृति से बिल्कुल जुड़े हुए देवता हैं।
हम्म।
और जितने भी सनातन धर्म में देवी देवताएं हैं उनके पूजन विधि आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं सर्वजनीन नहीं है, सबके लिए ग्राह्य नहीं है।
जी।
लेकिन शिव एक ऐसे देवता हैं जिनका हर व्यक्ति पूजन समान रूप से करता है।
जी। हम्म।
जरूर शास्त्रों में, कालांतर में वैष्णव संप्रदाय, शैव संप्रदाय, ये जगह जगह लोगों ने व्याख्या करके विभेद पैदा करना चाहा, लेकिन आगे के आचार्यों ने, चाहे तुलसीदास हों, चाहे अन्य हमारे शंकराचार्य की स्तुति आप देखेंगे शिव के प्रति, ऐसी
जी।
जी।
भगवती की स्तुति करते हुए भी शिव के अद्भुत रूपों का वर्णन करते हैं। और मैं मानता हूं शिव एक समन्वय के देवता हैं, धैर्य के देवता हैं, और शिव पूर्ण ब्रह्म है जो उत्पत्ति, स्थिति और लय तीनों के कारण है।
जी। हम्म।
और शिव का अर्थ होता है कल्याण, जैसे कहते हैं शिवम कल्याणम, ये कल्याण का पर्याय शब्द भी है।
जी। हम्म।
तो शिव एक देवता है जो आशुतोष हैं। आप जिस किसी भाव से उनका भजन पूजन करिए वो प्रसन्न हो जाते हैं।
जी। जी।
और ऐसा कहा भी गया है कि इस कलयुग में यदि सद्य फल प्राप्त करना है तो शिव की आराधना करें। और विशेष करके ये जो चार महीने हैं, जो वैशाख
जी। हम्म।
जी।
शुक्ल की देवशयनी एकादशी से लेकर के और कार्तिक शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा कोई मानता है, कोई
जी।
जी।
द्वादशी मानता है, जो चातुर्मास्य है जिसमें भगवान योग निद्रा में चले जाते हैं, सभी देवी देवता योग निद्रा में चले जाते हैं।
जी।
तो पौराणिक कथाओं के अनुसार पूरे सृष्टि का पालन की जिम्मेदारी जो होती है भगवान शिव की होती है।
जी। जी।
और शिव पूरे प्रकृति में है। तो आप देखेंगे पूरी वृष्टि जैसे पूरे प्रकृति का अभिषेक करती है, वैसे ही हम जो सामान्य जन हैं, बाबा शिव
जी। जी, यानी ओझा सर, सिर्फ सिर्फ शिव को संहारक मानना ही उचित नहीं है, वो तो हमारे पालनकर्ता भी हैं, जैसा कि आप उल्लेख कर रहे हैं।
जी
और आपके माध्यम से जो आज हमने काशी विश्वनाथ मंदिर की व्यवस्थाओं को जाना, इस हेतु हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं ओझा सर।
एकदम है।
धन्यवाद सर।
और आपने जो शिव की महिमा भी संप्रेषित की, उसके लिए आपका बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद और बहुत बहुत आभार कार्यक्रम में जुड़ने के लिए ओझा सर।
चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन उससे पहले जो वर्षा ऋतु सावन का महीने में एक और ख़ास बात यह है कि हमारे जो गांव हैं, जो फोक सॉन्ग्स हैं, उसमें आगे बढ़ते जाते हैं और लोग क्योंकि देखिए कोई भी हमारा आ, महीना हो उसमें कोई ना कोई फोक संगीत का जिक्र तो ज़रूर आता ही है। ऐसे में पद्म विभूषण विदुषी गिरिजा देवी की कजरी का अगर जिक्र ना हो तो सावन अधूरा सा रह जाएगा। तो आइए आपको उसकी एक झलक दिखाते हैं।
धीरे धीरे बरसे सावन रस बूंदिया, धीरे धीरे बरसे सावन रस बूंदिया के आज गैलना, आज गैलना रे आज गैलना, अब बरखा बहार के आज गैलना। दादुर बोले झिंगुर झनकारे, दादुर बोले झिंगुर झनकारे, मोरवा नाचत करत पुकार के आई गैलना। मोरवा नाचत करत पुकार के आई गैलना, आई गैलना, आई गैलना, अब बरखा बहार के आई गैलना, आई गैलना रे आई गैलना, आई गैलना, अब बरखा बहार के आई गैलना। धन धन बमना सगुन विचार की कबैया, अब पिया मार की कबैया, पिया मार के आज गैलना, अब बरखा बहार के आज गैलना।
तो सावन के महीने में अगर ये लोक संगीत सुनने को मिल जाए, देखिए सावन के महीने में हम मनुष्य छोड़िए, पशु पक्षी सब कुछ सब कोई आनंदित हो जाते हैं, आह्लादित हो जाते हैं। जब पशु पक्षियों की बात निकली है, आशुतोष जी, शिव की बात चल रही है, शिव परिवार की जब हम बात करते हैं तो यहाँ भी कई सारे पशु और वन्य जीवों को हमको देखने को आ, मिलता है कि जब शिव का वाहन नंदी है, आ, देवी का वाहन शेर है। शेर का शेर जो नंदी होता है उसका भक्षण कर सकता है। शिव के गले में नाग है, वहीं कार्तिकेय का वाहन जो है वो मोर है।
मोर।
दोनों एक दूसरे का फूड चेन रिलेट होता है। गणपति का वाहन मूषक है। तो कहीं ना कहीं ये संतुलन पशु पक्षी प्रकृति इन सब में कैसे देखते हैं, क्योंकि सावन का महीना है तो निश्चित तौर पर प्रकृति भी आनंदित हो उठी है और ये कहीं ना कहीं हमारे मन मस्तिष्क को, को भी शांति प्रदान करता है, आनंद प्रदान करता है। कैसे देखते हैं आप?
बहुत अच्छी बात की और इसी बात का उल्लेख मैंने पहले किया था कि जो सभी शक्तियों को जो परस्पर विरोधी शक्तियां हैं उनमें भी सामंजस्य स्थापित कर ले, वही शक्ति,
बिल्कुल।
जी।
वही शिव है।
हम्म।
शिव शक्ति के संचयन का नाम भी है, संरक्षण का नाम भी है और सदुपयोग का नाम भी।
हम्म।
शक्ति तो बहुत लोगों के पास होती है, लेकिन शक्ति जब जग कल्याण में लगे तब शिवत्व है।
हम्म। जी।
हम्म।
और जिन जीव जंतुओं की बात आपने की वो शिव के सानिध्य में कितने प्रेम से आपस में रहते हैं और सब जग कल्याण की बात करते हैं।
हम्म। जी।
प्रकृति अपने संपूर्ण सौंदर्य में दिखाई देती है इस समय, और इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि प्रकृति में जल जो है, जो जल तत्व है, वो प्रकृति का अभिषेक कर रहा है
जी। जी। हम्म।
हम्म।
जी, जी।
और जल शुद्धता का प्रतीक है।
हम्म।
जब एक बार आप जल से अभिषेक कर लेते हैं तो आपको लगता है कि सब कुछ धुला हुआ है, साफ है, संवरा हुआ है।
जी। और कहीं ना कहीं सामंजस्य के बीच किसी भी प्रकार का मानसिक तनाव नहीं होता।
नहीं, हो ही नहीं सकता। अगर वो तनाव है या विरोधाभास है तो शिव नहीं है।
जी। जी, क्योंकि
हम्म।
शिव तो
वर्तमान परिप्रेक्ष्य में आशुतोष जी ब्रेन हेल्थ की बात और मेंटल पीस की बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
जी, शिव से हम कैसे सीखें?
देखिए, थोड़ा बहुत तनाव तो जीवन में होना आवश्यक है और मैं मैंने पहले भी इस बात को कहा कि हल्के तनाव के साथ ही आप कहीं दूर जा सकते हैं,
जी।
हम्म।
लेकिन अगर तनाव अधिक है, गुलेल में तनाव अधिक है या आपके धनुष में तनाव अधिक है तो वो टूट जाएगा।
जी। जी।
जी।
लेकिन आप में हल्का तनाव है तो आप थोड़ा दूर जा सकते हैं।
जी।
हम्म।
लेकिन उसके बाद आपको ये भी समझना होगा कि आप कहीं पहुँचे हैं तो उसमें सिर्फ आपका हाथ नहीं, उस गुलेल का हाथ भी है, उस धनुष का हाथ भी है और जो वो चला रहा था उसका हाथ भी है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
वाह।
जी।
तो वो तो ईश्वर है जो हमें कहीं पहुंचा रहा है। अगर हम अपने आप को सरेंडर करते हुए चलेंगे तो हम देखेंगे कि हमारा तनाव, हमारा स्ट्रेस बिल्कुल कहीं विलीन हो जाएगा, शिव में ही विलीन हो जाएगा।
जी। जी।
जब शिव सब कुछ अपनाने के लिए तैयार हैं, जब पूरी सृष्टि का, पूरे संसार का, पूरे जग का गरल ग्रहण करने के लिए तैयार हैं और
जी।
बिल्कुल।
उन्होंने किया भी है, तो हम अपने आप को चिंतित क्यों रखते हैं?
जी। जी।
मुझे इस बात का प्रश्न, इस प्रश्न का उत्तर अभी तक नहीं मिला और मैं तो यही अपेक्षा रखूंगा, सबसे यही कहूँगा कि वो अपनी सारी चिंताएं, अपना सारा स्ट्रेस, अपना अपनी सारी आकांक्षाएं शिव को सरेंडर करते हुए चलें, सौंपते हुए चलें, तो देखेंगे कि जीवन कितना आनंददायक।
जी। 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 हम्म। जी। जी। जी, यानी शिवमय हो जाए हम सब, मानसिक तनाव को आ, अपने दिलो दिमाग से निकाल दें।
बिल्कुल।
आशुतोष जी, बड़ी अच्छी बात कही और संयोग की बात है कि आज <laughs> वर्ल्ड ब्रेन डे भी है, उसके विषय में भी चर्चा करेंगे, लेकिन आपके साथ जो ये सकारात्मक चर्चा हुई जिसने एक अनोखी ऊर्जा दी है और निश्चित हमारे दर्शकों तक जो भाव, जो विचार संप्रेषित हुए हैं, उसके लिए बहुत बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मयंक जी और प्रियदर्शनी जी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आभार आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। जी।
धन्यवाद सर।